Good morning student, good morning, good morning. आप सभी का मैं स्वागत करता हूं ead परिवार के साथ हमारे सभी बच्चों का स्वागत है current affair class में, जो कि आप लोगों का डेली सुबह पाँच बजे विद्यार्थी आप लोगों की क्लास होती है। Good morning, good morning all dear student, good morning, good morning. तो चलेगा जल्दी से हम लोग क्लास को प्रारंभ करेंगे और देखिएगा सैटरडे को आप लोगों का यानी कि इस वीक में, इस सप्ताह में आपने क्या-क्या पढ़ा, वो क्वेश्चन आप लोगों को याद है या नहीं है, तो उनका रिवीजन होता है। जो भी नया सवाल आप लोगों ने देखा वही क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। हर शनिवार को विद्यार्थी आप लोगों को ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, चलेगा। गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलो शुरू करते हैं हम लोग आज के पहले सवाल की ओर। देखिए यहाँ पर पूछा गया कि उस सैद्धांतिक विद्यार्थियों, भौतिक वैज्ञानिक और लेखक का नाम बताए जिन्हें टैम्प विद्यार्थियों, टेम्पलेटन, ठीक है, पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो ये किसे सम्मानित किया गया है, ऐसा सवाल आपसे पूछ रहा है, तो वो व्यक्ति कौन है? तो फ्रैंक विद्यार्थी आपका वल्जैक को, जिन्हें 2022 से इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गुड मॉर्निंग आकाश बच्चा, good morning, good morning all dear student, good morning. चलिए अगला सवाल देखेगा, निम्नलिखित में से किसे फुटबॉल क्लब, देखिए किस फुटबॉल क्लब ने इटालियन कप दो हजार इक्कीस बाईस, Italian cup, Italian cup 2021-22 यानी कि जो कोपा इटालियन कप 2021-22 जीता है, तो वो किसने जीता था? तो ये जीता विद्यार्थी आपका इंटर विद्यार्थियों मिलान ने जीता, ठीक है। इंटर मिलान जो क्लब है, इस क्लब ने कोपा इटालियन 2021-22 का जो फुटबॉल क्लब मैच जीता, ठीक। अगला सवाल देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने, किसे उनकी अथक विद्यार्थियों साहित्यिक खोज के लिए, देखिए यहाँ पर पूछा गया ना कि उनके विद्यार्थियों रिलेंटलेस आपका लिटरेसी जो ठीक के लिए क्या दिया गया आपका बांग्ला अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया, या उन्हें इस पुरस्कार से तो ये दिया गया आपका किसे, तो ममता बनर्जी, जो वर्तमान समय पर पश्चिम बंगाल, हमारे वेस्ट बंगाल जो राज्य है, यहाँ की क्या है, सीएम भी है, ठीक है। पश्चिम बंगाल से अगर आप जाते हो तो कुछ सवाल आप लोगों को पूछ लेता है, जैसे कि पहला सवाल यही पूछा जाता है, पश्चिम बंगाल कितने राज्यों के साथ, सॉरी कितने देशों के साथ सीमा बनाता है? तो पश्चिम बंगाल पूर्वोत्तर जो हमारा लगभग विद्यार्थी आपका ये पूर्व में देखने को मिलेगा आपको, तो ये किससे, नेपाल से, ये नेपाल के साथ सीमा साझा करेगा। अगर इधर जाओगे आप लोग तो इधर किससे लगा होगा ये? भूटान के साथ भी सीमा बनाता है। और इधर की तरफ जाओगे तो आपको बांग्लादेश दिख जाएगा। यानी कि पश्चिम बंगाल तीन देशों के साथ क्या करता है? सीमा साझा करता है। यहां पर महत्वपूर्ण जो नेशनल पार्क है जो हमें एग्जाम में पूछता है तो उनमें कौन सा आता है आपका? तो एक आता है आपका जालदापारा। एक कौन सा आता है? जालदापारा। सर दूसरा कौन सा आता है? तो दूसरा जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है आपका, जो हमें देखने को मिलेगा महत्वपूर्ण नेशनल पार्क, उनमें से एक देखेगा कौन सा आएगा विद्यार्थी आपका? सुंदरवन। ठीक है, सुंदरवन भी यहीं पर है। और कौन सा है? तो Buxa tiger reserve, Buxa tiger reserve भी हमारे कहां पर है? तो ये यहीं पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इसी राज्य में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। कहां पर? पश्चिम बंगाल के अंदर हमें ये देखने को मिल जाएगा। अगला सवाल देखेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण, भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई। देखेगा सीआईआई का मतलब क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ, देखिए कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के अध्यक्ष के रूप में 2022-23 में, देखिए पहले टीवी नरेंद्रन थे, अब उनके स्थान पर कौन आ गए? टीवी नरेंद्रन के स्थान पर कौन आ गए? तो उनके स्थान पर आ गए संजीव बजाज। देखिएगा संजीव बजाज आ चुके हैं, ठीक है, संजीव बजाज, समझ विद्यार्थियों, संजीव बजाज। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल, माणिक शाह को किस राज्य का नया मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया? अब तो कहेंगे कि सर हमें सब पता है। एक बच्चा हमसे पूछता है कि सर हमने प्रिंट आउट तो निकाल दिया, अब इसे पढ़ेंगे कैसे? बस एक बार पेज खोल दीजिएगा एक नंबर से और लास्ट के नंबर तक कोशिश करेगा पढ़ने की। बस आप उसे पढ़िएगा, कोशिश तो करिएगा। अब प्रिंट आउट निकालने के बाद जो मैगजीन में हमने आपको प्रोवाइड करी ना, अब उसे पढ़ना कैसे है तो वही वो चीज भी हम ही को बतानी पड़ेगी। तो ये तो बहुत बड़ा क्या हो जाएगा विद्यार्थियों, उपकार हो जाएगा कि हम सब चीज हम ही बताएंगे कि पढ़ेंगे कब, पढ़ना कैसे है। हम तो आपको मैगजीन प्रोवाइड कराए कि आप लोग उसे समय समय पर रिवीजन करते रहेगा, यहाँ आपको अभ्यास कराएंगे, ठीक है। तो चलेगा, इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका? त्रिपुरा, ठीक है। और ये लगातार आप लोगों ने कई बार देख लिया, अब तो माणिक शाह विद्यार्थियों हमारे पड़ोसी लगते हैं, ठीक है, इतनी बार हम लोगों ने इसे पढ़ लिया। चलेगा, भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस राज्य में स्टार्टअप नीति और कार्यान्वयन योजना 2022, यानी स्टार्टअप पोर्टल लॉन्च किया है? ऐसा सवाल आपसे पूछ रहा है तो देखिएगा, तो याद रखिए विद्यार्थियों, ये मध्य प्रदेश, कहां पर? मध्य प्रदेश, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, तो मामा का प्रदेश भी है, सोयाबीन प्रदेश है ना, बुलडोजर वाले मामा, चलेगा सोयाबीन। और टाइगर स्टेट भी कहते हैं आपका, टाइगर स्टेट भी कहते हैं इसे। क्यों कहते हैं? क्योंकि भारत में सबसे ज्यादा ग्यारह टाइगर रिजर्व हमारे मध्य प्रदेश में ही है, ठीक है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल जाओगे, हम तो गए हैं विद्यार्थियों, आप कब जाओगे? कौन कौन गया है? अच्छा, कई लोग मध्य प्रदेश से है। देखिएगा मध्य प्रदेश की राजधानी कहां पर है? भोपाल में है। जब आप भोपाल में जाते हो तो यहां पर आपको बिल्कुल शहर से लगा हुआ इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल शहर से लगा हुआ है, ज्यादा दूर भी नहीं जाओ जाना आपको, ठीक है ना। इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय, ठीक है। चलिए उसके साथ साथ देखिए भोपाल में आपको नेशनल जुडिशियल एकेडमी भी देखने को मिलेगा, यानी कि राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी भी यहीं पर देखने को मिलेगा। इसे क्या कहेंगे? राष्ट्रीय न्यायिक, समझ, राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी या अकेडमी आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। कहां पर? भोपाल के अंदर। और देखिए जब भोपाल को क्या कहा जाता है तो इसे आर्टिफिशियल लेक यानी कि कृत्रिम, कृत्रिम झीलों का शहर भी कहते हैं। कृत्रिम झीलों का शहर, बिल्कुल बहुत सारी जहर झीलें हैं विद्यार्थियों, ठीक है ना, बहुत सारी झीलें हैं इसके आसपास। अगर आप लोग देखोगे तो बहुत सारी झीलें आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल है, पांचवी बार श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बन गए। श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के तौर पर चुने गए, तो किसे चुन लिया गया? श्रीलंकन प्रधानमंत्री कौन बने हैं? देखिए तो श्रीलंकन प्रधानमंत्री जो बने आपके, तो याद रखना रानिल विद्यार्थियों विक्रम सिंघे, ठीक है ना, जो अभी आर्थिक तौर पर जो समस्या आपको देखने को मिली, समझो जो इकोनॉमिक क्राइसिस हमने कहां पर देखा, श्रीलंका में देखा। तो जब श्रीलंका जाते हो तो देखिएगा तमिलनाडु की तरफ तो जाना ही पड़ेगा ना, तमिलनाडु की तरफ तो जाना ही पड़ेगा श्रीलंका। तो यहां आपको मध्य में एक स्टेट दिखती है जिसे क्या कहते हैं आप लोग, पाक जल संधि कहते हैं। क्या कहते हो? पाक जल संधि। और ये पाक जल संधि क्या करती है? ये तमिलनाडु को से विद्यार्थी श्रीलंका को अलग करती है, इंडिया से श्रीलंका को अलग करती है। एक हम्बनटोटा, हम्बनटोटा एक बंदरगाह हुआ करता है या हुआ करता था जो कभी श्रीलंका का था, लेकिन श्रीलंका उसे जो चाइनीज डेप्थ पॉलिसी है इस आधार पर खो चुका है और इसका अधिकार यानी कि 99 ईयर तक इसे लीज पर दे दिया, किसे? चीन को दे दिया। तो जो चीन की पॉलिसी है ना कि चीन की डेप्थ पॉलिसी क्या है, समझो चीन की जो डेप्थ पॉलिसी है उसके तहत विद्यार्थियों से क्या कर दिया गया, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, भारतीय पिस्टल जोड़ी विद्यार्थियों ईशा और सौरभ चौधरी, ठीक है ना, ने अंतरराष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन जूनियर विश्व कप में मिश्रित पिस्टल स्वर्ण पदक जीता। तो देखिएगा कहां पर जीता, तो ये जीता सर जर्मनी के अंदर। कहां पर जीता देखिएगा, जर्मनी में। देखिए जर्मनी में अंतरराष्ट्रीय shooting sports federation junior cup जीता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण। आपसे पूछा जाता है कि ब्लैक फॉरेस्ट कहां पर है, तो जर्मनी के अंदर ही है। समझो जो रूहर, रूहर की हम लोग बात करते हैं ना, तो ये रूहर क्या है आपका, जिसे जैसे भारत का रूहर किसे कहा जाता है, छोटा नागपुर का पठार, या फिर किसे कहा जाता है आपका, तो जो दामोदर रिवर वैली को क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये नेचुरल रिसोर्सेज के लिए जाना जाता है। कहां पर? जर्मनी के अंदर। प्राकृतिक विद्यार्थी जो नेचुरल रिसोर्सेज के लिए प्रसिद्ध है, ठीक। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल पूछ रहा है कि एयर इंडिया के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी और सीईओ प्रबंधन निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो कौन से व्यक्ति है जिन्हें नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया आपका कैंपबेल विल्सन को नियुक्त किया गया, कैंपबेल विल्सन को नियुक्त किया गया है, ठीक है ना। चल अगला सवाल पूछा गया कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्ति मिली है? पंद्रह मई को ये नियुक्ति मिली है, किसे मिली है? पंद्रह मई को ये नियुक्ति मिली विद्यार्थियों, तो किसे मिली? तो अब देखेगा राजीव कुमार किसके स्थान पर आए? तो ये किसके स्थान पर आए विद्यार्थियों? तो सुशील कुमार के स्थान पर। उससे पहले सुनील अरोड़ा हुआ करते थे, ठीक है। अब देखिएगा जब हम लोग निर्वाचन आयुक्त की बात करते हैं तो इनकी जो रिटायरमेंट आयु है छह या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो, इनके कार्यकाल की बात करेंगे छह या पैंसठ वर्ष विद्यार्थियों जो भी पहले हो। तो बाकी निर्वाचन आयोग के बारे में कहां पर क्या व्यवस्था दी गई है ये सभी चीजों को आप लोगों ने कई बार पढ़ लिया है। ये रिवीजन सेशन है विद्यार्थी आपका।
उस आर्किटेक्चर का विद्यार्थियों नाम बताएगा जिसे Royal Institute of British Architecture ने, यानी रीबा के द्वारा, समझो लंदन यूनाइटेड किंगडम द्वारा क्या दिया गया? रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है। तो वो किसे किया गया आपका? तो ये व्यक्ति कौन है? बालकृष्णन दोषी। देखिएगा, बालकृष्णन दोषी, बालकृष्णन विद्यार्थी क्या है? दोषी। चलेगा, अगला सवाल, लिमासोल में विद्यार्थियों साइप्रस अंतरराष्ट्रीय एथलेटिक्स बैट जो आयोजन हुआ 2022 में, तो महिलाओं के 100 मीटर जो रेस थे विद्यार्थियों, इसमें किसने गोल्ड मेडल प्राप्त किया? तो ये गोल्ड मेडल मिला आपका ज्योति यार्जी को विद्यार्थियों, ठीक है ना। ज्यो, ज्योति विद्यार्थी यार्जी को यहाँ पर उन्होंने गोल्ड मेडल प्राप्त किया है। आगे चलते हम लोग इराक, कैपिटल क्या होगी? बगदाद होगी ना। तो सुलेमानिया में एशिया कप 2022 के स्टेज टू अभियान में भारतीय जो तीरंदाज है, भारतीय विद्यार्थियों जो तीरंदाज है यानी कि आर्चरी जो टीम थी, तो इन्होंने कितने गोल्ड गोल्ड मेडल प्राप्त करे, कहां पर? तो इराक के सुलेमानिया में। तो ये कितने प्राप्त करे आपके टोटल? आठ पदक, आठ आपके गोल्ड प्राप्त करे हैं, आठ स्वर्ण पदक जीते कहां पर? तो ये इराक के सुलेमानिया में, ठीक है। चलेगा, अगला सवाल देखिएगा, स्काई ब्रिज 721, ये पूरे वीक में जो सवाल आपने पढ़े थे उन्हीं में से है। विश्व का सबसे लंबा सस्पेंशन जो फुट ब्रिज हाल ही में किस देश के पर्यटकों के लिए खोला गया है? ये किस देश के पर्यटकों के लिए खोला गया? तो ये खोला गया आपका किसे? तो चेक विद्यार्थियों रिपब्लिकन, ठीक है ना। तो आप लोगों को मैं एक सूचना भी देना चाहूंगा, और पिछले दो तीन दिनों से या दस पंद्रह दिन पहले भी मैंने आपसे जब छुट्टी गया था उससे पहले भी आपको बताया था कि अब आपकी सभी नॉन टेक्निकल क्लासें अलग से आपको देखने को मिलेगी। आपका कोई भी विद्यार्थी ऐसा देखिए, धीरे चीजें धीरे धीरे होगी, शुरुआत हम ही करेंगे, उसके बाद बहुत सारे नए लोग आप लोग देखेंगे। जैसे कि आप लोगों का हिंदी से लेकर देखिएगा, हिंदी भी कंप्लीट आपका तीन फेज में आपको मिल जाएगा। एक तो विद्यार्थियों आपका डिटेल में, दूसरा आपका विद्यार्थियों प्रैक्टिस टॉपिक वाइज एमसीक्यूज हो गया, और तीसरा पोर्शन आपके पास क्विज। अगर इस तरह से हमें हर सब्जेक्ट मिल जाए तो इससे बड़ा आनंद क्या आएगा। तो हमारा प्रयास यही है कि जैसे विद्यार्थी आपको current affair की बात करेंगे तो ये current affair भी ऐसा ही रहेगा, ठीक है ना। और संभवतः आपसे आपको मैगजीन भी मिल जाएगी, मैगजीन तो हम तो दे ही रहे हैं, ठीक है। आपको current affair देखिए तीन फेज में मिल रहा है आपको, तीन फेज में हर संभव देखेगा, तीन फेज में प्रयास किया जाएगा। एक तो आपको चार पांच सवाल जो दस सवाल पर डे के होते हैं वो इंपॉर्टेंट सवाल और उससे जुड़े हुए की फैक्ट भी आपको बता दिए जाएंगे, जैसा मैंने आप लोगों को कई बार डेमो में बताया भी है कि इस तरह से आगे हम लोग नए तरीके से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। दूसरा फेज में आपका क्या रहेगा, एमसीक्यूज वाला पोर्शन, यानी कि प्रैक्टिस जो ऑनलाइन आप जो सॉरी यूट्यूब चैनल पर आपको कराया जाता है डेली, ठीक है, उसी तरह से होगा। और तीसरा फेज में आपका क्विज, तो ये क्विज या तो वेबसाइट पर कर लेंगे या फिर विद्यार्थी आपका जो एप्लीकेशन डिजाइन किया जाएगा उसमें कर लेंगे। तो ये तीन फेज में आपको ये कैसे कब और किया जाएगा, कहां पर किया जाएगा, उसके लिए देखिएगा आप लोगों के कमेंट्स बॉक्स में एक लिंक दिया जा रहा है, उस लिंक पर आप जाएगा और जब आप उस लिंक पर जाओगे तो एक नया देखेगा, समझ अभी हमारी क्लास चल रही ना, आप कमेंट्स देखिएगा, ये हमारी क्लास चल रही है, ठीक है। तो देखिए इसमें डिस्क्रिप्शन में जाएगा, अपने मोबाइल फोन पर देखिएगा, जब आप डिस्क्रिप्शन में जाते हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे लिंक दिख रहे हैं, अलग-अलग कोर्सेज के बारे में बताया गया। तो सबसे लास्ट में देखिए, सबसे लास्ट में दिया गया ना टॉपर्स का अड्डा यूट्यूब चैनल का लिंक दिया गया। इस पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप लोग कहां पहुंच जाओगे, यहां पहुंच जाओगे। और इस तरह से अभी इसमें आपको कुछ नहीं दिख रहा है, समझो अभी इसमें आप लोग को कोई कंटेंट नहीं दिख रहा है, लेकिन पांच जून को देखिएगा हमारी संभवतः मैं प्रयास करूंगा कि पांच जून तक आपको एक बड़ा सा गिफ्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां संख्या कितनी है अभी, मुझे सतहत्तर दिख रही है और मैं ये सोच के आया था कि आज इसे सौ पूरा किया जाए, तो ये सौ कैसे पूरा होगा, वो आप लोगों के सहयोग से होगा। लेकिन ऐसा मत करिए कि हमने मम्मी पापा सबके मोबाइल फोन से क्या कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया। हम लोग कोशिश करेंगे एक एक्टिव जो स्टूडेंट हो वो इसको सब्सक्राइब करेगा। बहुत सारी संख्या बढ़ाने से बेहतर है कि जो लिमिटेड क्राउड रहे और वो सभी अपने लिए जो डिजिटल क्रांति चल रही है ना शिक्षा की, उसमें अपने लिए ईमानदार बन के रहें, ठीक है ना। तो देखिएगा, हाँ बिल्कुल, तो यहाँ पर कितने हैं, सेवेंटी नाइन है, चलेगा, हमें एट्टी दिख रहे हैं, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा जब तक हमारी क्लास कंप्लीट हो जाएगी तो हम सौ कंप्लीट करके जाएंगे, ठीक है। और इसका लिंक सर कॉपी कर दीजिएगा और पिन कर दीजिएगा, है ठीक है। तो कमेंट्स बॉक्स में विद्यार्थियों आप लोगों का इसका लिंक भी मिल जाएगा, आपको कमेंट्स बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, ठीक है, कि कैसे मैंने आपको बताया ना कि आगे हमारा क्या प्रोग्राम रहेगा और किस तरह से एग्जाम वाइज हम लोग नॉन टेक्निकल का पूरा प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि यूपी पीसीएल हमारे लिए काफी बड़ा एग्जाम हो जाता है और यूपी पीसीएल में अकेले सभी सब्जेक्टों को हम आपको कराते हैं, लेकिन अब बीस नंबर के लिए पढ़ना पड़ेगा, बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को, चलेगा। तो देखिएगा स्काई ब्रिज ट्वेंटी ट्वेंटी देखिए, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपको, तो इसका आएगा चेक गणराज्य। अगला सवाल देखिए, भारत की देखिएगा, भारत की पुरुष बैडमिंटन टीम ने किस देश को हराकर पहली बार थॉमस कप जीता? तो हमसे तो एक सवाल पूछ लिया गया ना कि ये थॉमस कप किस खेल से संबंधित है। हमसे एक सवाल पूछ लिया गया कि ये थॉमस कप किस खेल से संबंधित है, ठीक है, ऐसा सवाल आपसे पूछा जाएगा। थॉमस कप बैडमिंटन से और भारत ने जीता, तो हमसे अब देखिएगा कि सर आप क्या नया करोगे, हम बताएंगे ना थॉमस कप क्या है, पहली बार किसने जीता, थॉमस कप की शुरुआत कब हुई और ये किस तरह का विद्यार्थियों ये नेचर रहता है इसका, यानी कि कब कब होता है, कितने समय के बाद होता है, बस यही तो थोड़ा अलग करने की प्रयास किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए भारत ने पुरुष बैडमिंटन टीम ने क्या किया आपका, किस देश को हराकर, तो इंडोनेशिया को हराकर। अगला सवाल, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित संस्कृत के विद्वान का नाम बताएगा, यानी कि जिन्हें वागीश शास्त्री के नाम से भी जाना जाता था, और इनका हाल ही में कहां पर, वाराणसी उत्तर प्रदेश में निधन हो गया। तो आपने क्या कहा कि सर ये तो भगीर भगीरथ प्रसाद त्रिपाठी हैं, जिन्हें वागीश शास्त्री के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है ना, और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। चलिए अगला सवाल देखिए, त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री अभी तो पढ़े थे तो कोई याद दिक्कत नहीं यहाँ पर, मानिक शाह, मानिक शाह जो वर्तमान समय पर त्रिपुरा के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल पूछता है कि वेटिकन द्वारा संत घोषित किए जाने वाले पहले भारतीय आम आदमी कौन बन गए हैं? जिन्हें संत की उपाधि दी गई तो ये कौन बने हैं? जिन्हें संत की उपाधि दी गई है तो ये कौन बने हैं? तो ये है आपके कौन? देव संयम विद्यार्थी, ठीक है ना, पिल्ले, देव संयम पिल्ले, जिन्हें क्या किया गया आपका आम, देखिए भारतीय आम आदमी जो संत की उपाधि इन्हें दी गई है। अगला सवाल देखिए, थाईलैंड, देखिएगा विद्यार्थियों थाईलैंड, थाईलैंड के बैंकॉक में बैडमिंटन का जो प्रतिष्ठित क्या होता है, उबेर कप। ये बैडमिंटन का देखिए दो कप है ना, एक होता है आपका थॉमस कप, समझो दोनों के दोनों क्या आपके वर्ल्ड कप हैं, समझ। दूसरा कौन सा आएगा आपका उबेर कप, ये भी क्या है आपका उबेर कप भी क्या है, ये भी वर्ल्ड कप है, ठीक है। एक महिलाओं के लिए होता है, एक पुरुषों के लिए आप आयोजन होता है इसका। तो देखिएगा विद्यार्थियों यहां पर क्या आएगा, दक्षिण कोरिया। किस टीम ने जीता? दक्षिण कोरिया। चलिए सर हमें थोड़ा दक्षिण कोरिया की तरफ लेके चलिएगा, तो चलिए दक्षिण कोरिया भी घूमेंगे, हर संभव कोशिश किया जाएगा। दक्षिण कोरिया, ठीक है ना, दक्षिण कोरिया। इसका कैपिटल कहां पर है? तो इसका कैपिटल आएगा आपका सियोल के अंदर, ठीक है ना। और इसकी विद्यार्थियों देखिए करेंसी क्या है? वॉन हो गई इसकी करेंसी। इसकी जो करेंसी है वो क्या है? वॉन है। आप जानते हो सियोल शांति पुरस्कार दिया जाता है, है ना, सियोल शांति पुरस्कार दिया जाता है जो कि 2020 में किसे दिया गया? तो आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हेड हैं थॉमस बक, उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, है ना। चलेगा, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखिएगा, किस देश के कार्लोस, किस देश के विद्यार्थियों कार्लोस अल्कराज गार्सिया ने मैड्रिड ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये कौन सी कंट्री से है? स्पेन। देखिएगा स्पेन, हम लोगों के लिए स्पेन तो अब पड़ोस में ही लगता है क्योंकि हमने कई बार पढ़ा है। कैपिटल कहां पर है? मैड्रिड के अंदर, है ना। स्पेन क्यों पढ़ा हमने? तो हमने देखिएगा एक स्टेट के बारे में बहुत बार हम लोग पढ़ते हैं। इस स्टेट को क्या कहते हैं आपका? जिब्राल्टर कहते हैं, कहते हैं ना। इस स्टेट को क्या कहते हैं? जिब्राल्टर स्ट्रेट या जिब्राल्टर जल संधि कहते हैं। यहां आपको क्या दिख गया? यहां स्पेन दिख गया और इधर क्या दिख गया? मोरक्को दिख गया। ये स्पेन कहां पर है? ये यूरोप के अंदर है और ये कहां पर है आपका? अफ्रीका के अंदर है। इस जिब्राल्टर को क्या कहा जाता है आपका? गेटवे ऑफ मेडिटेरेनियन सी कहा जाता है, भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार। बस याद रख लीजिएगा। ये क्या है आपकी जल संधि है। ये जल संधि है जिब्राल्टर जो स्पेन और मोरक्को को अलग करता है, यानी कि यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप को अलग करता है। और भूमध्य सागर में जाने का जो इसे क्या विद्यार्थी जो क्या है मार्ग द्वार द्वार है, ठीक है ना। चलिए, अभिनव देसवाल ब्राजील के विद्यार्थी यहाँ पर क्या दिया गया, ठीक है ना। आयोजित बधिर ओलंपिक के किस संस्करण में निशानेबाजी में भारत के जो पुरुष विद्यार्थी टीम में 10 मीटर एयर पिस्टल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो देखिएगा ये कौन सा एडिशन था आपका? चौबीसवां, चौबीसवां एडिशन था आपका, ठीक है। अगला सवाल देखिए, उस व्यक्ति का नाम बताए जिसने पारंपरिक विद्यार्थियों दक्षिण पूर्वी रिज मार्ग के साथ रिकॉर्ड 26वीं बार माउंट एवरेस्ट पर्वत पर फतेह करी है। तो माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने वाले तो यहाँ पर क्या आएगा? कामी रीता। देखिएगा कामी रीता, ठीक है ना, माउंट एवरेस्ट पर पहुंचे। चलिए माउंट एवरेस्ट पर आपको भी पहुंचा देते हैं। आप विद्यार्थी अगर माउंट एवरेस्ट पर जाना चाहोगे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा? नेपाल जाना होगा। कहां जाना होगा आपको? तो नेपाल।
ठीक है ना। ये हिमालय रेंज की सबसे ऊंची चोटी है, जिसे आप लोग किस नाम से जानते हो? माउंट एवरेस्ट के नाम से जानते हो। अभी एक दो दिन पहले बताया था। इसकी ऊंचाई कितनी है? 8848.86 मीटर इसकी ऊंचाई है। नेपाल में इसे क्या कहते हैं? तो नेपाल में कहते हैं सागर माथा कहते हैं, ठीक है ना। तो क्या कहते हैं? तो सागर माथा के नाम से जाना जाता कहां पर? नेपाल के अंदर। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। अगला सवाल यहां पूछ रहा है आपका कि देखिएगा किसने 2022 में मियामी ग्रैंड प्रिक्स जो कि फॉर्मूला वन, देखिएगा समझो ये रेस है आपकी, तो किसने जीता है मियामी 2022 का? तो ये किसने जीता है? तो ये जीता गया मैक्स वेरस्टेपन। जिन विद्यार्थियों ने इस वीक में नहीं पढ़ा था तो उनके लिए, यानी कि सोमवार से लेकर मंडे से लेकर विद्यार्थियों फ्राइडे तक के जितने भी सवाल रहे होंगे वो शनिवार को आपके क्या हो रहे हैं? रिवीजन हो रहे हैं, नया सवाल जो भी आपने पढ़ा होगा। नेक्स्ट चलेंगे अगला सवाल, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि एचपीसीएल के नए प्रबंधक निदेशक के रूप में किस व्यक्ति को नियुक्त किया गया है? ये जो नियुक्त किया गया तो ये व्यक्ति कौन है आपके? पुष्प कुमार जोशी। एचपीसीएल देखिएगा, एचपीसीएल, एचपीसीएल के देखिए कौन चुने गए? तो पुष्प कुमार जोशी को चुना गया है। अगला सवाल आपके सामने जो दिया गया, कौन से दो क्रिकेटर आरसीबी, आरसीबी का मतलब रॉयल चैलेंजर बेंगलोर, आरसीबी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। वो कौन से देखिएगा, कौन से दो क्रिकेटर आरसीबी में तो हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले दो खिलाड़ी बन गए, तो वो है आपका क्रिस गेल और एबी डिविलियर्स, ठीक है ना। क्रिस गेल और विद्यार्थियों कौन है? AB de Villiers. Chris Gayle और एबी डिविलियर्स वो दो खिलाड़ी हैं जिन्हें आरसीबी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। आगे देखिए अगला सवाल देखिएगा, एलिजाबेथ, एलिजाबेथ वन को किस देश के विद्यार्थियों 30 वर्षों में पहली बार महिला प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? ठीक है ना, महिला प्रधानमंत्री के रूप में जो चुना गया तो वो किस देश की प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया इन्हें? तो इन्हें चुना गया फ्रांस। देखिएगा फ्रांस, फ्रांस की राजधानी यानी पेरिस, ठीक है। इस पेरिस में आपका क्या होना है? तो 2024 में आप लोग पढ़ोगे, 2024 के लिए क्या पढ़ोगे? यहां पर समर ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा, समर ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा, यानी कि जो आपके ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल खेले जाएंगे कहां पर? तो ये फ्रांस के अंदर ही होंगे, पेरिस में होंगे ना।
17 मई 2022 को भारतीय डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह द्वारा लॉन्च किए गए प्रोजेक्ट सेवन ए के तहत जो तीसरा जहाज़ है वो कौन सा है? ठीक है हाँ पेरिस शहर सीन नदी के किनारे, बिल्कुल सही कहा आपने। तो देखिएगा वो तीसरा जहाज़ हमें कौन सा दिखेगा? Indian naval ship Udaygiri. अच्छा उदयगिरी की गुफाएँ कहाँ पर है? उदयगिरी की गुफाएँ कहाँ पर है? प्रसिद्ध उदयगिरी गुफाएँ कहाँ पर है? कोई हमें बताएगा? अभी किसी एक एग्ज़ाम में पूछा गया था कि उदयगिरी की गुफाएँ कहाँ पर है। ठीक है ना, आईएनएस उदयगिरी, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, उस भारतीय ग्रैंड मास्टर का नाम बताए जिसने स्पेन के विद्यार्थी, ठीक है ना, प्राइमा मैं पहला विद्यार्थी चेसेबल जो ओपन 2022 शतरंज टूर्नामेंट जीता है। चेसबल विद्यार्थी आपका सनवे फॉर्मेटर, ठीक है ना, ओपन 2022 शतरंज टूर्नामेंट जीता, तो ये कौन है? डी गुकेश। सीधा सीधा एक सवाल पूछ दिया जाता है कि डी गुकेश किस खेल से संबंधित है, तो ये आपके चेस से संबंधित है। किससे? आपके चेस से संबंधित है, ठीक है। जैसे कोनेरू हम्पी का नाम काफी एग्जाम में पूछा गया था। विश्व का सबसे बड़ा ग्लास विद्यार्थियों बॉटम ब्रिज यानी कि वाक लॉन्ग पैदल जो आपका यात्री पुल, ठीक है ना, बस विद्यार्थी लॉन्ग जो आपका जो एक ब्रिज बनाया गया, तो ये ब्रिज कहाँ पर खोला गया? ये खोला गया कहाँ पर? वियतनाम के अंदर। वियतनाम की कैपिटल क्या है? तो वियतनाम की कैपिटल आपका हनोई। वियतनाम की राजधानी क्या है विद्यार्थियों? हनोई इसकी कैपिटल हो गई। समझो वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई है। बहुत बढ़िया, चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल। रोमन विद्यार्थियों रोलैंड बुक प्राइज 2022 फ्रांसीसी उपन्यास मशॉल्ट विद्यार्थियों क्या दिया गया? मैसॉल्ट, ठीक है ना, कॉन्क्रीट आपका बंगाली अनुवाद के लिए दिया गया। तो देखिएगा ये किसके द्वारा लिखी गई है, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो बुक लिखी गई आपका किसके द्वारा? कामेल विद्यार्थियों दाऊद के द्वारा लिखी गई, जिन्हें देखिए फ्रांसीसी उपन्यास है जो आपका मैसोल्ट विद्यार्थियों कॉन्क्वेट, ठीक है, तो उसके लिए इन्हें क्या दिया गया आपका रोमेल रो, रोलैंड, ठीक है ना, पुरस्कार से सम्मानित किया गया बुक प्राइज से। अयोध्या में एक प्रमुख चौराहे का विकास और नामकरण किस व्यक्ति के नाम पर किया गया है? अयोध्या शहर में, अयोध्या शहर के प्रमुख चौराहे का विकास और विद्यार्थियों नामकरण किसके नाम पे किया गया है? तो ये किया गया लता दीदी के नाम पर रखा गया। लता दीदी के विद्यार्थियों नाम पर रखा गया। जो हमारा अयोध्या शहर है वो कौन से नदी के किनारे है? तो ये सरयू नदी के किनारे। कौन से नदी के किनारे बसा हुआ है आपका ये? सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी द्वारा द स्ट्रगल फॉर, बुक का नाम क्या है विद्यार्थी आपका? The struggle for police reform in India, ये बुक का क्या है? टाइटल है, जो कि पब्लिश की गई। तो किसके द्वारा लिखी गई बुक है ये? तो ये लिखी है प्रकाश सिंह जी के द्वारा। देखिए बुक का नाम क्या था आपका? बुक का जो टाइटल है विद्यार्थियों, the struggle for police reforms in India. क्या कह रहा है आपसे? The struggle for police reform in India, ठीक है। अगला सवाल पूछा गया, एयर इंडिया के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंधक निदेशक के रूप में, प्रबंधक विद्यार्थियों निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये किया गया कैंपबेल विल्सन को, जो हमने अभी पढ़ भी चुके हैं, ठीक है ना। ये आपका रिवीजन चल रहा है, रिवीजन समझो, रिवीजन चल रहा है विद्यार्थियों। नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल देखिएगा, भारत के अगले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन होंगे? तो इन्होंने तो पद संभाल लिया। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार। राजीव कुमार भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त। चलिए इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूं। आप लोग जानते हो कि निर्वाचन आयोग, जानते हो ना निर्वाचन आयोग, अभी रिसेंटली मैंने पढ़ाया भी था किसी बैच में, तो पढ़ा ही रहे हम इसे। Election commission, sir election commission के बारे में आप हमें क्या-क्या बता सकते हैं? भारतीय संविधान में अगर आप पार्ट की बात करते हैं तो भाग 15 में इलेक्शन कमीशन दिया गया आने वाले एग्जाम में। और यहाँ पर कौन-कौन से आर्टिकल शामिल किए गए? तो आर्टिकल आपका 324 से लेकर 329 तक ये व्यवस्था दी गई है, दिया गया। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब होती है? तो 25 जनवरी को होती है। कब होती है? 25 जनवरी 1950 को। इसी कारण तो 25 जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं? वोटर्स डे, मतदाता, मतदाता दिवस मनाते हैं, ठीक है ना। और देखिएगा अगर यहां नोट करके बनाएंगे हम तो नोट करके क्या लिख सकते हैं? वोट देने का अधिकार हमारा कैसा अधिकार है? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 326 क्या कहता है कि देखिएगा वोट देने का अधिकार हमारा कैसा अधिकार है? संवैधानिक अधिकार है। कैसा अधिकार है? संवैधानिक, यानी कि आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। समझो, कॉन्स्टिट्यूशनल विद्यार्थियों राइट के तौर पर, ठीक है। उसके बाद हम लोग और चीजें पढ़ सकते हैं इसके इतिहास में कि प्रथम अध्यक्ष कौन थे, प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, तो सुकुमार सेन। और वर्तमान में कौन है? तो राजीव कुमार, राजीव कुमार वर्तमान में। और बहुत कुछ चीजें बाकी है, ठीक है ना।
नहीं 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 नहीं, ये दूसरे है बच्चे, ये दूसरे है, वो अभी भी है, वो राजीव कुमार अभी भी है, वो राजीव कुमार अभी भी है वहां पर, ठीक है ना। देखिएगा राजीव कुमार तो ये इस पद पर पहले भी थे, ये इस पद पर पहले भी थे बच्चे यहाँ पर, ये इस पद पर पहले भी थे। अब जहां तक मुझे लगता है कि दो अलग अलग व्यक्ति हैं या एक ही पद पर दो व्यक्ति थे क्या? राजीव कुमार विद्यार्थी आपके आ, पहले नीति आयोग के जो वो अलग है, वो अलग है, मुझे जहां तक लगता है बच्चे वो अलग है और ये अलग है, क्योंकि ये इस पद पर तब भी थे, समझो ये इस पद पर विद्यार्थियों तब भी थे। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। चलो आज पता करेंगे इसके बारे में, आज हम पता कर लेंगे। चलो ये तो मैं आपको बता चुका हूं पहले भी आपका, ठीक है ना, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। देखिएगा भारत का बावनवा टाइगर टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। तो भारत का जो बावनवा और इस राज्य का चौथा, राज्य का विद्यार्थी क्या है, चौथा, यानी कि चार टाइगर रिजर्व हो चुके हैं। हाँ वहां वाले तो बदल गए ना, वहां वाले भी बदल गए, वहां भी बदल गए, बिल्कुल सही कह रहे हैं कि आपका वहां भी बदल गए, लेकिन ये इस पद पर देखिए ये समझो जब उपाध्यक्ष थे तो तब यहां भी तो मौजूद थे, हम ये कह रहे हैं ना कि दोनों, देखिएगा तब जब उपाध्यक्ष थे तो यहाँ कमिश्नर भी तो थे, लेकिन अब पता करेंगे कि दोनों अलग अलग है। देखिए तस्वीर देख के पता चल जाएगा कि दोनों अलग अलग है कि एक ही व्यक्ति है, ठीक है, क्योंकि मुझे इस चीज का आइडिया नहीं है कि वही एक ही व्यक्ति है, क्योंकि जब वो उपाध्यक्ष थे तो यहाँ कमिश्नर थे। उपाध्यक्ष मतलब नीति आयोग में जब उपाध्यक्ष हुआ करते थे तो यहाँ पर विद्यार्थी क्या थे आपके, कमिश्नर थे, मतलब यहाँ पर क्या थे, चुनाव आयुक्त थे। तो क्या ये दो व्यक्ति हैं, क्या एक ही व्यक्ति है, वो आप पता कर लेंगे जाके, मैं भी ढूंढ लूंगा कि ये तब दो थे कि या एक ही व्यक्ति थे दोनों जगह पे। समझो नीति आयोग में भी, नीति आयोग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, और जबकि अपना चुनाव आयोग क्या है आपका, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है। तो रामगढ़ विषधारी जो राजस्थान के कौन से जिले में, तो बूंदी जिले में। अभी हमने राजस्थान भी पढ़ाया है ना जेबीएनएल वाले विद्यार्थियों के लिए, तो वहां पर पढ़ाया था। बिल्कुल यहाँ पर देखेगा आ, बिल्कुल रामगढ़ है, सरिस्का है और मुकुंदरा हिल स्टेशन, बहुत बढ़िया हिल विद्यार्थियों, ठीक है ना। और रणथंभौर टाइगर रिजर्व है, रणथंभौर टाइगर रिजर्व भी है। ये सभी आप लोगों ने याद रखे हैं, बहुत अच्छा। देखिए पीटर विद्यार्थियों एल्बर्स को किस एयरलाइन कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है? तो ये किसका चुना गया? तो स्पाइस विद्यार्थियों जेट के, ठीक है ना, स्पाइस जेट के जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में चुना गया। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट चलेंगे, अगला सवाल, रामगढ़ विषधारी कहां पर स्थित है? तो ये हमारे राजस्थान में। कहां पर है? राजस्थान में। और राजस्थान के कौन से जिले में? बूंदी। सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट जब मैं राजस्थान पढ़ा था तो सारे हमें वहीं दिखे विद्यार्थियों, बूंदी दिखा, डोस डोसा दिखा, करौली दिखा, समझो ये जो डिस्ट्रिक्ट आपके तो कहाँ पर? राजस्थान के अंदर, ठीक है। राजस्थान का इतिहास और भारत का इतिहास में लगभग उतना ही। अगर आप राजस्थान पढ़ते हो ना, स्पेशली विद्यार्थियों राजस्थान की जो हिस्ट्री है ना उसको पढ़ेंगे और भारत की हिस्ट्री पढ़ेंगे तो लगभग एक समान है, मतलब इतना है राजस्थान में पढ़ने के लिए। चलिए अगला सवाल देखिएगा, गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ में, बहुत बढ़िया, गुरु घासीदास, ठीक है। यहाँ पर पूछ रहा आपका आरईसी लिमिटेड के नए अध्यक्ष और एमडी के रूप में किस व्यक्ति को चुना गया? तो ये व्यक्ति आपका रविंद्र सिंह ढिल्लो है ना, रविंद्र सिंह विद्यार्थी ढिल्लन है, चलो ढिल्लन करके चलेगा। अगला सवाल देखिएगा, <laughs> मॉर्गन देखिएगा, मॉर्गन स्टैनली जो नए विद्यार्थियों वित्तीय वर्ष 2023 के लिए भारत का विकास अनुमान कितना घटा दिया? जो फाइनेंशियल ईयर में ठीक है ना, ये वित्तीय वर्ष में तो कितना घटा दिया? तो ये घटा दिया सात दशमलव छह प्रतिशत, सात दशमलव विद्यार्थियों छह प्रतिशत, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे अगला सवाल, 2022-23 के लिए सीआईआई, ठीक है ना, जो अभी बताया था मैंने, अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो पहले तो कौन थे? टीवी नरेंद्रन थे, अब कौन बनाए गए? संजीव बजाज को बना दिया गया। किसे बना दिया गया? संजीव बजाज को बनाया गया है, ठीक है ना, संजीव बजाज। अगला सवाल, अप्रैल 2022 में ICC men's player of the month के रूप में किस व्यक्ति को चुना गया? तो ये चुना गया आपका किसे, और ये कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं? तो देखिएगा किसे चुना गया? केशव महाराज को। सर ये केशव महाराज कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं? तो जिस दिन पढ़ाया होगा उस दिन तो बताया भी तो था, इसी वीक में आपको बताया था केशव महाराज, ठीक है ना। तो देखिएगा चलेगा साउथ अफ्रीका, बहुत बढ़िया। किस भारतीय वास्तुकार को रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है? रशिया, रशिया नहीं, साउथ अफ्रीका आएगा। हाँ साउथ अफ्रीका को है ना, साउथ अफ्रीका को विद्यार्थी रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए ये किसे दिया गया आपका? तो वीवी दोषी को विद्यार्थी, बालकृष्णन है ना, दोषी। चलिए अगला सवाल यह दिया गया, भारत ने विद्यार्थियों डेफलिम्पिक 2021 में कितने पदक जीते? तो ये जो पदक प्राप्त किए थे भारत ने टोटल कितने यहाँ पर 16 पदक आपके प्राप्त किए, ठीक है। सवाल नंबर आपका 47 कहता है कि देखिएगा आईएएस अधिकारी अनिल बैजल जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर थे और इन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया, यानी कि भारत के राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया। तो कौन से राज्य के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे ये, कौन से राज्य के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे? तो देखिएगा दिल्ली। आप जानते हो राज्यों में क्या होता है, गवर्नर होता है, होता है ना गवर्नर। उसके बाद जो केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उपराज्यपाल या एडमिनिस्ट्रेटिव होता है, प्रशासनिक अधिकारी समझो आपका प्रशासक होता है। तो ये कहां पर दी गई व्यवस्था? आर्टिकल 153 में दिया गया। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 153 में ये व्यवस्था दी गई है, ठीक है। चलिए आगे सवाल है कि त्रिपुरा के नए वित्त मंत्री कौन बने? त्रिपुरा में नई कैबिनेट भी बन गई, तो नए वित्त मंत्री के तौर पर बने आपके कौन? जिष्णु विद्यार्थियों, ठीक है ना, जिष्णु देव वर्मा, जिष्णु देव वर्मा। जब आप त्रिपुरा जाओगे घूमने के लिए पूर्वोत्तर भारत में, तो एक झील जरूर घूम के आना। इस झील का नाम क्या आपका? रुद्रा सागर। रुद्र सागर लेक को जरूर देख के आना या घूम के आना, कहां से? रुद्र सागर झील से, ठीक है ना। चलेगा अगला सवाल देखिएगा, नजरायण झील एक जैव विविधता हॉट स्पॉट जो कि सत्रहवें पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया है। तो नजरायण विद्यार्थियों जो झील आपका किस राज्य में स्थित है जिसे पक्षी अभ्यारण्य के रूप में घोषित किया गया, तो ये कौन से राज्य में हमें देखने को मिल जाएगा? तो ये हमें मिलेगा कहां पर? तमिलनाडु के अंदर। कहां पर मिलेगा? तमिलनाडु के अंदर। चलेगा, उस व्यक्ति का नाम बताए जिसे बीएसआई विद्यार्थी, ठीक है ना, बीएससी यानी कि Bombay stock exchange, BSE Bombay stock exchange का अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो वो कौन व्यक्ति है? तो ये व्यक्ति है कौन आपके? तो याद रखिएगा सुभाष विद्यार्थियों शयोरातन मुद्रा, मुंद्रा, ठीक है ना, जिन्हें क्या चुना गया आपका? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का अध्यक्ष के रूप में चुना गया, ठीक है। पहले अशोक लवासा भी हुआ करते, ठीक है। देखिएगा भारत में स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करने वाली जो संस्था है, यानी कि क्या है आपका एक गवर्नमेंट जो बॉडी है वो कौन है? सेबी। सेबी की स्थापना 1988 में होती है और बाद में विद्यार्थियों एक एक्ट आता है कब? उन्नीस सौ बयानवे में, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ बयानवे के अधिनियम के अनुसार जो कि भारत में स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करने की जिम्मेदारी दी गई, वो किसके पास दी गई? तो स्टॉक एक्सचेंज यानी कि जो शेयर मार्केट, शेयर बाजार, जो स्टॉक मार्केट एक्सचेंज है विद्यार्थियों भारत में वर्तमान समय पे कितने हैं? 24 है। कितने हैं? 24 हैं, ठीक है। उसके साथ साथ सेबी के द्वारा पी नोट्स जारी किया जाता है। सर ये पी नोट्स क्या होते हैं? पी नोट्स का मतलब होगा पार्टिसिपेटरी नोट्स। ये किसके लिए जारी किए जाते हैं? तो जो विदेशी निवेशक होंगे, जो क्या होंगे आपके विदेशी निवेशक, विदेशी निवेशकों के लिए जारी किए जाते हैं। पी नोट्स विदेशी निवेशकों के लिए जारी किए जाते हैं, ठीक है। तो देखिएगा, आप सभी विद्यार्थियों को मैं एक बार फिर से सूचित करना चाहूंगा, और आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, आपको विद्यार्थी एक नाम दिख रहा है, ठीक है। और ये नाम कौन सा दिख रहा है आपको? टॉपर्स का अड्डा आपको एक नाम दिख रहा है। और ये नाम विद्यार्थी आप लोगों को जितने भी आपके नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट है, चाहे तो आपका current affair हो, समझो, चाहे तो विद्यार्थी आपका current affair हो, चाहे आप लोगों का इकोनॉमिक्स हो, चाहे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हो, ज्योग्राफी हो, इसमें हिंदी हो, कई सारे एग्जाम में इंग्लिश पूछा जाता है, हर संभव प्रयास किया जाएगा। ead परिवार के द्वारा विद्यार्थियों हर संभव प्रयास किया जाएगा कि देखिए टॉपर्स का अड्डा आप एक नाम दिया गया। देखिए अभी हमने पिछले एक महीने के अंदर कई बार चर्चाएं करी, कई दौर की बैठकें होती है और उसके बाद एक नाम हमें देखने को मिलता है। समझो, हमें विद्यार्थियों एक नाम मिलता है तो जिसका नाम क्या है विद्यार्थियों? टॉपर्स का अड्डा आपको मिलेगा। और इसमें क्या होने वाला है, देखिए जितने भी आपके नॉन टेक्निकल क्लासेस है ना, वो आपको यहीं पर मिलेगी, चाहे वो current affair है, चाहे विद्यार्थी आपका एग्जाम 2022 है, तो ये भी यहीं पर मिलेगा। तो जल्दी से देखिएगा आपको करना क्या है। मैंने कहा ना कि देखिए मुझे तो कहीं पर भी, मुझे लगा शायद 20-22 लोग आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, लेकिन जब आप लोगों का प्यार देखा और घर जाते जाते मुझे पता चला कि यहाँ पर कितने 65 स्टूडेंट एनरोल हो चुके हैं, तो आप लोगों का प्यार है, फिर लगा हमने कुछ तो कमा रखा है, ठीक है ना। तो अब देखिएगा आपको करना क्या है, जिस वीडियो को आप लोग देख रहे हो, यानी कि हम देख रहे हैं इस वाली क्लास को, कौन सी क्लास को, इस क्लास में हम उपस्थित है अभी, है ना, ये क्लास चल रही है अभी, ठीक है। तो इस क्लास में हम लोग उपस्थित हैं और ये गायब हो गई। चलिए हमने ead विद्यार्थियों हम लोग कहां पर गए, इस क्लास में जाएंगे हम लोग, जो लाइव क्लास देख रहे हैं अपने ead परिवार की जो क्लास चल, देखिएगा current affair की क्लास चल रही है, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो क्लिक करते ही सब देखिए डिस्क्रिप्शन में मैं जाऊंगा तो हमारे पास सबसे लास्ट में एक लिंक दिया गया जिसमें क्या लिखा गया कि टॉपर्स का अड्डा जो चैनल है उसका लिंक दिया गया। इस लिंक पर मैं क्लिक करता हूं तो मैं सीधा एक नए चैनल पर पहुंच जाता हूं और चलो इससे भी मैं सब्सक्राइब कर लेता हूं, है ना, मैंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया है। और ये बेल आइकन दबाकर मैं ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दूंगा जिससे कि जो भी अपडेट रहेगा, तो हाँ बिल्कुल 100 होने चाहिए, 100 होने चाहिए। देखिएगा अभी हमें यहाँ पर 93 दिख रहे हैं, तो इस क्लास को समझ देखिए जो अभी अभी आए हैं, जो महानुभाव अभी आए हैं, मैं आपको बता दूं कि कुछ एक बड़ा प्रोग्राम भी हम सोच रहे हैं आप लोगों के लिए। वो बड़ा प्रोग्राम क्या रहेगा, धीरे धीरे आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें मिल जाएगी, ज्यादा कमिटमेंट नहीं करूंगा, ठीक है, ज्यादा विद्यार्थियों देखिए, लेकिन आप लोगों को बहुत जल्दी नॉन टेक्निकल में सारे सब्जेक्ट, जहाँ आप थोड़ा पीछे रह जाते हैं ना, आप कहते हैं कि सर हम लोग बायोलॉजी में पीछे रह गए, हम फिजिक्स में पीछे रह गए, हमने केमिस्ट्री कम पढ़ा है, इकोनॉमिक्स कम पढ़ा है, तो इस बार हमारा पूरा का पूरा प्रयास रहेगा कि आपको एक एक सब्जेक्ट, और जैसा मेरा मानना है, अब देखिए हम खुद मेहनत करेंगे तो जो बाकी लोग आएंगे उनसे भी थोड़ा बहुत मेहनत करवाएंगे, क्योंकि अभ्यास बहुत जरूरी है। आपने चीजों को पढ़ा, डिटेल में चीजों पढ़ा, लेकिन अगर समय समय पर आपको उसका अभ्यास नहीं मिला, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री को पढ़ा, तो उससे जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको अभ्यास भी कराए जाएंगे, और कहीं एक प्लेटफॉर्म पर आपको उसका क्विज भी देखने को मिलेगा। जब मर्जी आए आप उसका क्विज देख लो, जब मर्जी आए विद्यार्थियों आप उसका प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। तो जल्दी से देखिएगा, आपसे मैं फिर से दोबारा कह रहा हूं कि बाद में मत कहिएगा कि सर आप कहां गायब हो गए, हम कहीं गायब नहीं होंगे विद्यार्थी। आपकी क्लास जिस समय पर भी रहेगी, जो भी क्लास रहेगी उसके बारे में आप लोगों को विद्यार्थियों जल्दी अपडेट कर दूंगा, और इसमें क्या किस तरीके से चीजें मिलेगी उसके बारे में बताऊंगा आप लोगों की क्या स्ट्रेटजी हमारी और किस तरह से हम लोग चीजों को पढ़ेंगे। इंग्लिश को भी साथ में रखेंगे, इंग्लिश को भी हम लोग थोड़ा पीछे छोड़ देते हैं, कई सारे एग्जाम में इंग्लिश भी पूछता है, ठीक है ना। तो देखिए, हाँ अभी तक हम लोग पहुंच चुके 95, अरे पांच बच्चे, देखिए आप लोग 84 तो आप लोग हो, समझो 84 तो आप लोग हो, तो जल्दी देर क्यों कर रहे हो? अच्छा जाना कैसे है? और जाने के लिए भी रास्ता हम ही बताएंगे आपको। अब चलेगा समोसे खाने जाना आपको, समोसे मिलेंगे आपको 5 जून को, ठीक है ना। 5 जून को एक बड़ा एग्जाम करवाएंगे आपका प्रतियोगी परीक्षा, जिसमें प्राइज दिया जाएगा हमारी तरफ से। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा आप लोगों को बताने लग गया हूं कि 5 जून को एक बड़ा सा पेपर कराएंगे, और 5 जून को गलती से संडे भी आ रहा है। हम पहले से सोचे थे, समझो जब हम लोग घर गए थे विद्यार्थियों, तो हम बिल्कुल ये सोच के गए थे कि 5 जून को ही इसे हम लॉन्च करेंगे, उसी दिन से क्लास प्रारंभ करेंगे, लेकिन एक बड़ा इवेंट होना चाहिए, तो इवेंट आपका ऑफलाइन ही रखेंगे और एक देखिएगा प्रतियोगी परीक्षा कराई जाएगी, यानी कि जिसमें 100 नंबर का आपका क्या रहेगा, एक पेपर कराया जाएगा, उसी दिन हम इसे लॉन्च करेंगे, उसी दिन से क्लास प्रारंभ करेंगे, ठीक है। तो अभी बहुत कुछ चीजें हैं, पहले तो आप इसे 100 पूरा कर दीजिएगा, है ना। 100 पूरा करने के लिए हमें कहाँ जाना, देखिए अभी 95 हो रहे हैं, चलेगा 99। अभी सौवां विद्यार्थी कौन है? सौवां हम ही हो जाए, सौवां कौन है? चलेगा 84 आप लोग थे, चलिए बहुत बढ़िया। तो अब इसमें देखिएगा, बहुत बढ़िया देखिएगा, हम लोगों के लाइव रहते रहते 100 पूरे हो गए, ठीक है। इसमें मैंने आपको बता दिया कि हम लोग किस तरह से जितनी भी क्लास है आपकी डिटेल में हम भी पूरा प्रयास करेंगे कि current affair में ऐसा कुछ भी जो रहे विद्यार्थियों आपका सारी चीजें पढ़े, ठीक है ना। और एक बड़ा सा बहुत आगे तक जाना है। देखिएगा अपना जो सपना है विद्यार्थियों वो बहुत आगे तक जाने का है। लास्ट टाइम पर भी हमने एक छोटी सी कोशिश करी थी, लेकिन तब तक लॉकडाउन हो गया 2019 में और बहुत सारे लोग हमारे साथ नहीं जुड़ पाए जिन्हें हम लोग जोड़ना चाहते थे। सौ हो गए, चले बहुत बढ़िया। तो देखिएगा आप लोगों के सहयोग से और दिखता है कि आप लोगों का विद्यार्थी जो प्यार है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए आप सभी लोगों को भी शुभकामनाएं। आज की क्लास को यहीं पर मैं समाप्त करूंगा और इसकी जो पीडीएफ की आप लोग बात करते थे ना कि सर हमें डेली पीडीएफ दे दीजिएगा current affair क्लास की या एग्जाम 2020 की, तो जो एग्जाम 2022 की, तो उसे मैं क्या करूंगा, दोनों ही दोनों आपके वर्ड फॉर्मेट में बनाकर जो आपका टेलीग्राम ग्रुप होगा उस टेलीग्राम ग्रुप में डेली प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में जो आप लोगों का एप्लीकेशन पर होगा। तब तक के लिए धन्यवाद। और शेयर करने के लिए तो मैंने आपसे कहा नहीं, वो तो आप लोगों की विद्यार्थियों इच्छा है, और वैसे समय का अभाव होता आप लोगों के पास, प्रतियोगी परीक्षार्थी है तो ज्यादा परेशान नहीं करूंगा आप लोगों को, ठीक है। बस इतना काफी है कि आपने सब्सक्राइब कर लिया, इतना काफी है। चलेगा, आज की क्लास को यहीं समाप्त करेंगे, धन्यवाद। अच्छा कैसे जाना है, आ, कैसे जाना विद्यार्थी, अभी देखिएगा टिकट हम दे देंगे आपको। जाना कैसे यहाँ तक, यहाँ तक जाने के लिए क्या करिएगा ना, ये हमारी लाइव क्लास दिख रही है, ये हमारी लाइव क्लास दिख रही है, हम पढ़ा रहे हैं आपको, तो इस लाइव क्लास के डिस्क्रिप्शन में जाएगा और सबसे नीचे दिख रहा है टॉपर्स का और आपके चैनल वो भी तो क्या रखा है, पिन भी तो क्या रखा है मैसेज कमेंट्स बॉक्स में, बस इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ लिखा है टॉपर्स का अड्डा चैनल, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं तो सीधा हम लोग पहुंच जाते हैं और 103 हो गया, बहुत बढ़िया, देखिए 103 हो चुका है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं समाप्त करेंगे, धन्यवाद।